Hi, um, I came from Canada and I tried Aisha Butt Salon. I must say, anybody looking for a extreme professional service, please do try her. Thank you. Thank you.
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? अभी जो आपने रिव्यू देखा, ये रिव्यू जो हमने ये इनका काम किया है, ये हम आपके साथ शेयर करने लगे हैं। हेयर कलर जो है वो इनका हुआ हुआ है, उसके बाद हम इनको Blow-dry सेटिंग देने लगे हैं। तो ये हमारी क्लाइंट, आप लोगों ने शुरू में सुना होगा कि ये बाहर से आई हैं, तो इनके पास अपना शैम्पू और कंडीशनर ये सारी चीज़ें अपने साथ लेकर आई थी। इनको हमने जो है ट्रीटमेंट दिया इनके प्रोडक्ट के साथ, और ये जो प्रोडक्ट अपने हेड पे यूज़ करवा रही हैं वो रेड कैन की है और ये कनाडा की प्रोडक्ट है और बहुत ही ज़बरदस्त इनका शैम्पू और कंडीशनर था। ब्लू शैम्पू था ये जो इन्हेंसिंग करेगा हमारे ग्रे हाइलाइट्स को, और हमारे पास पोस्ट कॉम में भी ये शैम्पू मौजूद है ग्रे शैम्पू के नाम से, उसके ऊपर भी मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था। लेकिन जो रेड कैन है ये कनाडा की प्रोडक्ट है और ये भी बहुत बहुत ही कलर के हवाले से ज़बरदस्त प्रोडक्ट थी। तो पहले हमने इनके दो मिनट के लिए बालों में जो है ये पर्पल जो शैम्पू है इसको दो मिनट बालों में रखना है, क्योंकि हाइलाइट्स जो हैं वो जब हम कोल्ड टोन हाइलाइट्स पे जाते हैं तो वो उस वक्त तक इन्हेंस नहीं होती जब तक इसकी आफ्टर केयर ना की जाए। बाज़ औक़ात क्लाइंट्स कलर का काम तो करवा लेते हैं लेकिन आफ्टर केयर बिल्कुल भी नहीं करते और फिर उनका कलर जो है वो मेंटेन नहीं रहता। तो आप जब भी ऐश के टोन में हाइलाइट्स करवाएं तो हमेशा पर्पल शैम्पू, ब्लू शैम्पू और आफ्टर कलर शैम्पू, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल और साथ कंडीशनिंग और रिवाइटलाइजिंग मास्क, इसी तरह आप अगर केयर करेंगे तो आपका कलर जो है वो इन्हेंस रहेगा और मंथ में एक दफ़ा आपको ग्लॉसिंग भी करवाना ज़रूरी होती है। अब हम इनको शैम्पू करेंगे, उसके बाद हम इनको करेंगे कंडीशनिंग। जब भी हम हेयर पे Blow-dry या कोई भी ऐसा काम करते हैं तो उससे पहले ये ट्रीटमेंट जो है वो देना ज़रूरी होता है। अगर हम विदाउट ट्रीटमेंट Blow-dry या कोई भी हेयर सेटिंग करते हैं तो हमारे जो हेयर्स होते हैं उनकी जो लुक होती है वो उस तरह से नहीं आती जिस तरीके से हम चाह रहे होते हैं। शैम्पू को अच्छी तरीके से हमने वॉश करवाना है, बालों में से एक एक हिस्से में से शैम्पू को निकालना है, क्योंकि ये जो शैम्पू होते हैं इनके जो झाग होता है ना ये बहुत ज़्यादा होता है। अब देखें इनकी जो ग्रे हाइलाइट्स हैं वो एकदम से इन्हेंस होना शुरू हो गई, ऊपर से जो कॉपर और रेड सी टिंच आना शुरू हो जाती है वो इससे क्या होती है, पर्पल जो शैम्पू हम लोग यूज़ करते हैं ना इससे ये टिंच ख़त्म हो जाती है और हमारी हाइलाइट्स फिर से एक दफ़ा ताज़ी हो जाती हैं और स्टाइलिंग के लिए हमारा बाल रेडी हो जाता है। ये रेड कैन का जो है कंडीशनर है। शैम्पू करने के बाद हमने कंडीशनर लगाना है और कंडीशनर को हमने तकरीबन सेवन टू टेन मिनट्स इनके बालों में पेनिट्रेट करना है अच्छे तरीके से। अच्छा, कंडीशनर या मास्क जो भी होता है उसको रूट्स पे नहीं अप्लाई किया जाता, मिड टू लेंथ पे अप्लाई किया जाता है, क्योंकि जड़ों में जो है ये चीज़ें नहीं लगती, ये आपकी मिड से लेके एंड लेंथ तक जो है वो अप्लाई की जाती है। <clears throat> इसको अच्छी तरीके से अप्लाई करेंगे। बालों को एक एक बाल खोल के आपने उसके अंदर इसको पेनिट्रेट करना है। उसके बाद सात से दस मिनट बाद आप इसको वॉश करवाएंगे। वॉश करवाने के बाद आप इसको करेंगे टॉवल ड्राई। टॉवल ड्राई करने के बाद अब हमारे जो क्लाइंट हैं इनको फुल वॉल्यूमाइज Blow-dry चाहिए। Blow-dry की मैंने एक बहुत छोटी सी क्लिप आप लोगों के साथ शेयर की थी जिसमें मैंने टेक्निक बताई थी, और आज मैं प्रॉपर Blow-dry करने जा रही हूँ। तो आप इसमें देखें कि इसके बाद मैंने आर्गन का लीव इन कंडीशनर अप्लाई किया बालों में ये, और इसके बाद मैंने आर्गन का ऑयल। ये जो दो चीज़ें हैं ये हीट प्रोटेक्टिंग करेंगी आपके हेयर पर। और Blow-dry से पहले डेंसिटी का ये सीरम है, ये बालों में वॉल्यूम क्रिएट करता है। ये जब भी आप जो भी क्लाइंट का हेयर स्टाइल वॉल्यूम के लिए करना चाहें या Blow-dry वॉल्यूम के लिए करना चाहें बालों में, तो आप ये डेंसिटी का पिंक कलर का सीरम जो है, ये जो डेंसिटी सीरम है ये भी पोस्टकॉम प्रोफेशनल का है। इसको आप अच्छे तरीके से बालों में अप्लाई करेंगे और Blow-dry से पहले आप बालों को करेंगे ड्राई। ड्राई करेंगे, बट हल्की सी नमी बालों में होनी चाहिए, पूरा बाल सूखना नहीं चाहिए। और उसके बाद आप करेंगे Blow-dry। ये जो Blow-dry, ये प्रोफेशनल Blow-dry मैं कर रही हूँ। इसमें एक एक बालों की सेक्शनिंग करके और एक एक बाल में जो है मैंने, अ, हेयर ब्रश को जो है लगा के छोड़ देना है, क्योंकि मुझे आउटर Blow-dry चाहिए विद वॉल्यूम। और इसके साथ जो है <clears throat> फ्रंट पे थोड़ी सी हमने जो विदाउट पिन लगा के जो टीजिंग करते हैं ताकि बालों में वॉल्यूम नज़र आए, इस तरीके से हमने इसको सेट करना है। तो ये जो क्राउन एरिया है, इसके जो बाल हैं इसको मैंने उठा के अलग करके सेक्शनिंग करके इसको कैचर कर देना है, क्योंकि इसमें मैंने जो है वॉल्यूम टीजिंग करनी है और साथ इसमें आउटर कर्ल्स डालने हैं। ये सारा कुछ जो है हमने ब्रश की मदद से करना है, इसमें किसी किस्म की और चीज़ नहीं यूज़ होगी। Blow-dry ब्रश जो है वो मैं <clears throat> लाहौर ब्यूटी कॉलेज जो क्यूने वालों का होता है सलोन डिज़ाइनर, उनके यूज़ कर रही हूँ। और जो Blow-dry है वो भी हमारा प्रोफेशनल Blow-dry 2000 वाट का होता है। Blow-dry में जो फ्रंट का जो एरिया होता है जहाँ हमें वॉल्यूम क्रिएट करना होता है, वहाँ हम जंबो जो साइज़ का ब्रश होता है उसको यूज़ करते हैं। जंबो साइज़ का ब्रश जो है वो आपके जो फ्रंट एरिया पे एक बाउंसी वॉल्यूम देता है और पतले पतले सेक्शन करके आपने Blow-dry करना है। और Blow-dry और ब्रश ये दोनों आपने साथ साथ चलाना है। Blow-dry करते वक्त जब हम गर्म हवा का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो उसको कुछ देर के लिए हमें होल्ड करना होता है, और अगर आप उसको होल्ड करके अगर ठंडा करने के लिए छोड़ देते हैं तो ठीक है, और अगर आपको उसी वक्त खोलना है तो आप, अ, गर्म हवा के बाद उस पर ठंडी हवा भी लगाएंगे, क्योंकि उसको लॉक करना भी ज़रूरी होता है। अगर आप गर्म हवा को करते ही खोल देंगे तो वो Blow-dry आपका उसी वक्त खुल जाएगा। Blow-dry की कुछ टेक्निक्स होती हैं कि जो भी ब्यूटिशियन Blow-dry करे वो ब्रश और, अ, ड्रायर उसको साथ चलाने की प्रैक्टिस करें।
मैंने अक्सर ब्यूटिशंस देखी हैं जो अपना मतलब Blow-dry अकेले नहीं कर सकती। तो प्रोफेशनल जो बंदा Blow-dry करने वाला होता है उसको ब्रश और ड्रायर दोनों साथ चलाना होता है। उसमें किसी बंदे की हेल्प की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि एक बंदा जो है वो, अ, Blow-dry चलाए, दूसरा बंदा जो है वो ब्रश चलाए। इस तरह वो आपका काम जो है वो प्रोफेशनल नहीं लगता। आप थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको दोनों चीज़ें साथ चलाना आ जाएगी। फ्रंट पे हमने जंबो ब्रश की सेटिंग कर दी और साइडों पे हमने सी सेक्शन के साथ जो है अपना Blow-dry ब्रश लगा लगा के उसको सेक्शनिंग करके होल्ड करके छोड़ दिया था। इसी तरीके से पूरे सर में हमने जो है ब्रशेज़ लगाए और उसको लगा के छोड़ते गए। जब फुल हेड पे हमारे ब्रशेज़ हमने लगा के छोड़ दिए तो जो क्राउन एरिया था उसको भी हमने Blow-dry किया और साथ हमने फिनिशिंग लुक के लिए नीचे से जो है वो थोड़े से आयरन के साथ अपने कर्ल्स को इन्हेंस किया। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि क्लाइंट Blow-dry के साथ ही हेयर स्टाइलिंग करवाना चाहता है, तो जब आपको इस तरह का काम करना हो तो आपने अपने क्लाइंट की विश के हिसाब से सारा काम करना है ताकि आपका क्लाइंट जो है वो जो वो चाह रहा है वो चीज़ उसको मिले। मोस्टली इस वक्त शादियों का सीज़न है, आपको पता है, और शादियों के सीज़न में मोस्टली बाहर से लोग आए हुए हैं। तो जो लोग बाहर से आते हैं वो प्रोफेशनल काम चाहते हैं, वो चाहते हैं कि जिस तरीके से हम बाहर मुल्कों में करवाते हैं इसी तरीके से हमें Pakistan के अंदर भी सर्विस जो है वो प्रोवाइड की जाए। तो आप जब भी अपने सलोन में काम करें तो अपने जो भी आपके पास क्लाइंट्स आते हैं उनको ये ना फील हो कि जी ये बंदे, अ, शायद बाहर वालों की तरह काम नहीं कर सकते। आप भी अपने तरीके से उसको प्रोफेशनल तरीके से हैंडल किया करें और अपने काम को जो है बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट भी किया करें। अब आप ये Blow-dry की जो इनकी आफ्टर लुक थी वो मैंने आपको स्टार्ट में दिखाई है कि वो कितनी हैप्पी थी, क्या था उनका। <clears throat> तो आप देखें कि इसको करने का तरीका क्या है। जो ब्रश आप, अ, लगाते हैं, ड्राई करते हैं, उसको आप होल्ड करते हैं, उसको एक मिनट तक आप ड्राई चलाते हैं ताकि हीट से आपका आउटर जो कर्ल्स है वो बनता जाए। प्रोफेशनल Blow-dry करने के लिए आपके सलोन में तकरीबन 12 Blow-dry ब्रशेज़ होने चाहिए। अगर आपके सलोन में 12 ब्रशेज़ नहीं है तो फिर आपको बहुत टाइम लग जाएगा Blow-dry के लिए, क्योंकि वन बाय वन आप उसको ठंडा करेंगे, फिर लगाएंगे, फिर ठंडा करेंगे, तो ये बहुत टाइम टेकिंग काम हो जाएगा। तो सलोन जब होता है तो आपको सामान सारा कुछ उसमें रखना पड़ता है। अब हमारा ये जो हॉर्स शू एरिया है वो एरिया हमारा आ गया कि अब हमने इसके अंदर जो है अपनी पार्टिंग को नीट Blow-dry करना है। उसके बाद इसके अंदर भी आउटर कर्ल्स डालने हैं और जो फ्रंट का ये एरिया जो इस वक्त हम फाइन कर रहे हैं इसके अंदर हमें जो है लाइट सी जो है विदाउट, अ, हेयर पिन के साथ जो बैककॉम्बिंग होती है जिसको टीजिंग कहते हैं वो हमने इसके साथ करनी है। <clears throat> अब आप इसको देखें कि इसकी फ्रंट के वॉल्यूम के लिए भी जो है हम इनवर्ड जो है वो जंबो ब्रश का इस्तेमाल करेंगे और इसको भी होल्ड करेंगे। इन तमाम सेटिंग में तकरीबन तकरीबन हमारा जो है वो घंटा लग जाता है, क्योंकि Blow-dry इतना आसान नहीं होता। अगर आप Blow-dry प्रोफेशनल तरीके से करेंगे तो आपको टाइम चाहिए, या तो फिर आप दो बंदे इसको Blow-dry को करें या फिर आप इसमें थोड़ा सा जो है वो टाइम टेकिंग करें। जो हमने हॉर्स शू एरिया निकाला था उसमें थोड़ा सा बाउंस देने के लिए हम आयरन के साथ थोड़ी सी जो है आउटर वेव्स जो है उनकी क्रिएट करेंगे। जब आपका क्लाइंट जो है हेयर डू के साथ Blow-dry चाह रहा होता है, आपको उसको बिल्कुल फाइनल लुक जो है वो करना होता है। मेरी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाजमी लाइक करें और मेरे चैनल को लाजमी SUBSCRIBE करें। और हमारा जो ये क्लाइंट है इसका आखिर में आप रिव्यू भी देखें कि फ़र्स्ट में भी हमने दिखाया और लास्ट में भी हम आपको दिखाते हैं कि हमारा क्लाइंट कितना हैप्पी था और उसको हमारा काम कितना पसंद आया। Thank you.
Hi, um, I came from Canada and I tried AISHA BUTT SALON. I must say, anybody looking for a extreme professional service, please do try her. Thank you. Thank you.